Hello everyone, NIOS DELED में दो बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट आ रही है जो आप लोगों के लिए जानना जरूरी है। अब आप लोग बोलोगे मैम आप तो डेली बोलती हैं जानना जरूरी है। देखो, जो चीजें आ रही हैं वो आप लोगों को बताना हमारा फर्ज है, आप लोग का जानना भी जरूरी है ताकि कहीं से तीसरे इंसान के थ्रू आपके कानों में ये चीजें ना जाए। सबसे पहले तो हम आपको बता दें कि यूपी का एक जो एमए लगाने की बात थी उसका कोर्ट ऑर्डर भी आ चुका है, उसके बारे में हम बात करेंगे। दूसरी जो इम्पोर्टेंट अपडेट है NCTE से आ रही है, NCTE से अपडेट जो है वो आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट है। तो ये सभी चीज़ें जो है हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ 19 तारीख वाले जो आ, सुनवाई होने वाली 19 तारीख को उस पर भी बात करेंगे। सो फ्रेंड्स, चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को हिट कर देना। यहाँ पर NIOS DELED से रिलेटेड हर इंफॉर्मेशन आपके पास लाई जाती है। सबसे पहला इंफॉर्मेशन तो जो है वो मैं आपको बता दूं, जैसे कि आप देख रहे हो कि ये जो सुनवाई है आप लोगों को 19 तारीख को होने वाली है। टाइम भी फिक्स कर दिया गया है, उसका भी आप लोगों को प्रूफ दिखा दिया गया था। साढ़े तीन बजे का टाइम जो है लिया गया है। साढ़े तीन बजे जो है ये सुनवाई 19 नवंबर को होने वाली है और इसमें जो जो चीजें होंगी उस पर हम बात करेंगे, लेकिन उसके पहले ये अपडेट आप लोगों के लिए जानना जरूरी है और उसके बारे में पहले थोड़ा सा बात कर लेते हैं। एमए जो है यूपी से लगाया गया है, उसमें जो चीजें आई हैं वो आप लोग देख लीजिए। जैसे कि कल भी मैंने आप लोगों को बताया था कि अभी तक जो पांच राज्य थे, अब इसमें धीरे धीरे जो है बहुत सारे राज्यों को जोड़ा गया है। उसमें जो है यूपी भी एक राज्य है जहां से एमए जो है लगा दिया गया है। ये देखिए आप यहाँ पर मिसलेनियस एप्लीकेशन डायरी नंबर 51906 आप नोट डाउन करके रख सकते हो, आदर्श कुमार श्रीवास्तव एंड अदर्स, और ये वर्सेस जो है रिस्पोंडेंट में आप लोगों के ये सारे लोग रहेंगे। और यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ सबसे पहले कि इसमें जो सीक्रेट चीजें थी जो कि हम लोग आपको बता भी रहे थे कि कुछ ऐसी चीजें हैं जो कि अभी डिस्क्लोज नहीं किया जा सकता है, काम हो जाएगा तो जरूर बताया जाएगा। तो जो यूपी से एमए लगाया जाना था उसके लिए सीनियर एडवोकेट को लाया गया था। Senior advocate DS Naidu sir जो है इसमें आए थे और वो थे, फिर हमारे मनदीप कालरा सर थे और बाकी जो भी हैं यहाँ पे एडवोकेट वो सब आपको देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर ये काम जो है एमए लगाने का यूपी से, इस पर काम बहुत दिनों से चल रहा था और ऐसा था कि मतलब कि अगर इसको हम डिस्क्लोज करते तो जाहिर सी बात है बहुत सारे प्रॉब्लम क्रिएट हो जाते, क्रिएट करने वाले प्रॉब्लम क्रिएट कर ही देते हैं, क्योंकि जो भी राज्य एमए लेकर के गए हैं उनके लिए थोड़ा सा चांसेस ज्यादा है कि उनको अंतरिम राहत मिलेगा, लेकिन जो राज्य नहीं लेकर गए हैं टीम तो कोशिश करेगी ही कि उनको भी राहत दिलवाया जाए, लेकिन अगर वैसा नहीं होता है तो जिन जो जो राज्य उसमें लगे हुए हैं एज ए एमए है उन लोगों को तो राहत मिलेगी। तो इसमें यूपी का भी अब नाम शामिल हो चुका है। यूपी वाले बच्चे अपसेट हो रहे थे, अब अपसेट नहीं होना। यहाँ पे देख सकते हो, issue notice on the prayer for interim relief as well as on the miscellaneous application. Dasti service in addition is permitted. In addition to the usual mode, liberty is granted to the petitioner to serve notice through the standing counsel for the respondents. Tag with review petition और टैग भी रिव्यू में कर लिया गया है। ये सभी चीजें जो कि बाकी राज्यों के जो एमए गए हैं जो उनके साथ हुआ वही यूपी वाले भी हो गया। यूपी वाला में जो है थोड़ा सा काम चल रहा था और ये चीजें आप लोगों के लिए जो है सीक्रेट रखी गई थी। फाइनली इसमें सक्सेस मिला है, यूपी से एमए टैग करवा दिया गया, वो हमारे रिव्यू में भी है। अब 19 तारीख को जो सुनवाई होगी उसमें जो भी रिलीफ मिलेगा उसमें यूपी वाले भी बच्चे शामिल होंगे। अब बात कर लेते हैं, ये तो हो गया यूपी का मामला। एक और इंपॉर्टेंट खबर जो है वो आ रही है NCTE की तरफ से। NIOS DELED के जितने भी एमएस लगाए गए हैं उसमें जो है NCTE ने अपना वकालतनामा फाइल कर दिया है। आप बोलोगे मैम इसमें कौन सी बड़ी बात है, NCTE तो पहले ही वकालतनामा डाल चुकी है। बाबू NCTE पहले जो वकालतनामा डाली थी वो रिव्यू पिटीशन के लिए डाली गई थी, है ना। अभी जो वकालतनामा डाला गया है, जितना भी एमएज लगा हुआ है, मिसलेनियस एप्लीकेशन लगा हुआ है, उसके लिए NCTE ने जो है वकालतनामा लगा दिया है। ये एक अच्छी खबर आ रही है आप लोगों के लिए कि ये चीजें भी एक हुई है। अब नाइनटीन्थ ऑफ नवंबर का वेट है, 19 नवंबर का वेट है, उस दिन क्या होता है, किस तरह का जो है असर NIOS DELED के बच्चों पे रहेगा वो भी देखना है। बीपीएससी टीआरई 3 का रिजल्ट आ चुका है, तो बच्चों को ये भी पता है कि अब बारी जो है बीपीएससी टीआरई 4 के लिए है और टीआरई 4 का कोई भी नोटिफिकेशन जारी हो उससे पहले जो है इनके पक्ष में फैसला हो जाए तो इनके लिए मतलब एक बल्ले बल्ले टाइप का हो जाएगा, है ना। क्योंकि आज भी मैसेज आया था, कल भी मैसेज आया था और यही आप लोग पूछ रहे हो कि क्या मैम NIOS DELED को मौका मिल पाएगा। तो हम सब तो यही प्रे कर रहे हैं बाबू कि मौका मिले NIOS DELED को। टीम तो अपना पूरा जी जान लगा के रखी हुई है कि हाँ मौका मिले। अब मौका मिलेगा तो बिल्कुल हम आपके साथ शेयर करेंगे, हर कोई करेगा और ये इसमें फायदा आप ही लोगों का होने वाला है। तो बस वेट करो, नाइनटीन्थ ऑफ नवंबर का प्रे करना उस दिन, और सब कुछ सही रहा तो डेफिनेटली सुनाई सुनवाई होगी। और जिस जो देखो लॉ के अकॉर्डिंग है, जो नियम के अनुसार है, वो सारी चीजें की जा रही है।
जो जो नियम के अनुसार किया जा सकता है वो सारी चीजें जो है की जा रही है कि सुनवाई हो जाए और आप लोग को अंतरिम राहत मिल जाए। अब जैसे कोर्ट बैठती है और जो जो चीजें होंगी वो सारा अपडेट जो है हम आपको अपने चैनल के माध्यम से देते ही रहेंगे। इसके पहले भी अगर कोई और अपडेट आता है, जैसे आज एनसीटी वाला आ गया, यूपी वाला आ गया, ऐसा कोई अपडेट होगा वो भी हम बताएंगे, क्योंकि ये सभी चीजों से हमारा केस मजबूत हो रहा है, इसलिए ये बताया जा रहा है आपको, ठीक है। और भी कुछ जो भी चीजें होंगी वो भी आपको बताया जाएगा। Till then take care everyone.